Welcome back guys, आपका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो के एपिसोड में बताया था कि अगर आपका पेशेंट पूरी तरह से फिजिकली फिट है और वो सभी बातें को फॉलो कर रहा है जो कि मैंने आपको पिछले वीडियो के एपिसोड में बताया था, तब आगे क्या करना है। तो गाइज़ ये एक प्रोसीजर है जिसे क्वालिफाइड मेडिकल प्रोफेशनलिस्ट के देखरेख में करना होता है और ये जो प्रोसीजर है वो ख़ास तौर पर तो हॉस्पिटल में ही करना होता है। तो गाइज़ प्लीज़ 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 इसे आप घर पर ट्राई करने की कोशिश ना करें क्योंकि इससे पेशेंट की जान को ख़तरा भी हो सकता है। तो गाइज़ इस प्रोसीजर को करने से पहले आपको कुछ चीज़ों की भी ज़रूरत होगी, जैसे आपको एक सर्जिकल ग्लव्स की ज़रूरत है साढ़े सात नंबर या जो आपको जिस साइज़ का सर्जिकल ग्लव्स आता है। साथ ही आपको गोज पीस की ज़रूरत होगी, एक एम्बू बैग की, एक ट्रेकियोस्टोमी ट्यूब साढ़े सात नंबर या आठ नंबर जो भी जो भी पेशेंट को डाली हुई है उसी साइज़ की आपको ट्रेकियोस्टोमी ट्यूब की ज़रूरत होगी। साथ ही आपको पल्स ऑक्सीमीटर की भी ज़रूरत होगी और आपको इमरजेंसी के लिए आपको इंजेक्शन एडीआर, एट्रोपिन, हाइड्रोकोट और डेरीफाइलिन जैसे इंजेक्शन की ज़रूरत है। ये इमरजेंसी के लिए मैं बता रहा हूँ, एम्बू बैग वगैरह भी। और साथ में आपको ऑक्सीजन मशीन या ऑक्सीजन सिलेंडर भी चाहिए होगा और सक्शन मशीन भी आपको चाहिए होगी। अगर आपके पेशेंट को ज़्यादा सक्शन आ रहा है तो सक्शन मशीन को भी आपने अपने पास ही रखना है। अगर आप हॉस्पिटल में है तो ये सब चीज़ें तो अवेलेबल होती हैं ऑफ कोर्स। तो गाइज़ अब हम हमारे प्रोसीजर को करते हैं और सीधा लाइव डेमो पे चलते हैं।
तो गाइज़ ये हमारा ट्रेकियोस्टोमी का पेशेंट है। तो सबसे पहले तो आपने सर्जिकल ग्लव्स को पहनना है पूरी स्टेरलाइज टेक्निक को फॉलो करते हुए। और अगर आपको इस टेक्निक का नहीं पता तो आप हमें कमेंट करें, हम इसके ऊपर भी अलग से वीडियो बनाएंगे। तो ग्लव्स पहनने के बाद आपने जो प्रोसीजर है उसके बारे में पेशेंट को बताना है ताकि वो कोऑपरेट कर सके आपके साथ। साथ ही आप पल्स रेट और ऑक्सीजन को देख लेना, उसके लेवल को। तो यहाँ पर पल्स रेट और ऑक्सीजन सही है और किसी भी पार्ट को आपने छूना नहीं है बिना ग्लव्स पहनने। ओके गाइस, तो यहाँ पर हम सिरिंज को लेंगे। आप कोई भी सिरिंज ले सकते हैं, टेन सीसी या फाइव सीसी। तो यहाँ पर ये जो पायलट बलून है, यहाँ पर प्रेशर इसका ठीक है। तो ये जो सिरिंज है ये मैं फाइव एम एल की ले रहा हूँ। ओके गाइस, तो हम इसे पहले डिफ्लेट कर लेते हैं ट्रेकियोस्टोमी को। पहले गाइस मैं आपको इसके जो पार्ट्स हैं वो भी बता देता हूँ। तो यहाँ पर ये हमारी टेन सीसी के साथ में आप रेड कलर का देख रहे हैं, इसे वाल्व बोलते हैं। पायलट पोर्ट वाल्व इसका पूरा नाम है और इसका काम है जो अंदर हवा गई हुई है उसके उसको वापस ना आने देना, या हम यहाँ से जो जितनी हवा डालेंगे सिरिंज से तो ये सिरिंज से ही डलेगी, अदरवाइज़ ये हवा नहीं जाएगी। इसको थोड़ा सा पुश करना पड़ता है। तो वाल्व का यही काम है कि अंदर प्रेशर को मेंटेन करके रखता है। आगे ये कैप आप देख रहे होंगे, इसको बंद करने के लिए। उससे आगे है पायलट बलून, जो कि अंदर जो ट्रेकियोस्टोमी का कफ है उसके प्रेशर को इंडिकेट करता है। ओके गाइस, तो आप इसको दबा के देख सकते हैं कि अंदर जो कफ का प्रेशर है वो कितना है। उसके आगे जो आप ये छोटी सी लाइन देख रहे हैं, ये है इन्फ्लेशन लाइन, जो जिसके सहायता से पायलट ये जो आप हमने एयर डाली है ये अंदर जाती है, कफ को फुलाती है, इन्फ्लेट करती है कफ को। और उसके बाद यहाँ पर आप देख रहे हैं ये ट्रैकिया टी कनेक्टर पीस है, टी पीस आमतौर पर बोलते हैं, और ये आईसीयू में सभी पेशेंटों को लगाया जाता है और इसका काम है पेशेंट को नेबुलाइज करना। यहाँ पर आप नेबुलाइज़र को कनेक्ट कर सकते हैं, साथ ही पेशेंट को ऑक्सीजन भी दे सकते हैं। यहाँ पर ऑक्सीजन ट्यूबिंग की सहायता से आप पेशेंट को ऑक्सीजन दे सकते हैं। ओके गाइस, तो ऑक्सीजन और नेबुलाइज करने की वीडियो हमारे चैनल पर ऑलरेडी है, आप चाहें तो आई के बटन पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो यहाँ पर स्लॉट आप देख रहे होंगे, ये ट्यूब टाई स्लॉट बोलते हैं इन्हें, और जो स्ट्रिंग्स होती हैं उनको बांधने के काम आता है। तो ये स्लॉट्स हो गई हैं ट्यूब को टाई करने की। और यहाँ पर आप देख रहे हैं ये है ट्रेकियोस्टोमी टाई स्ट्रिंग्स, जो कि मैंने फेस जो डिस्पोजल फेस मास्क होता है उसको काट के बनाई है और काफ़ी सस्ता पड़ता है। ओरिजिनल स्ट्रिंग्स तो काफ़ी महंगी हैं, तो आप फेस मास्क को जो बांधने वाले फेस मास्क हैं उनको काट कर आप बना सकते हैं। और एक दिन के बाद आप इसे चेंज करें ताकि पेशेंट को इन्फेक्शन ना हो। जितना आप साफ़ सुथरा इस पार्ट को रखेंगे उतने ही कम चांसेस होंगे पेशेंट को इन्फेक्शन होने के। साथ ही आप ये गोज पीस देख रहे हैं, इनको भी आप डेली ही चेंज करें अच्छे से। और अगर आपको नहीं पता तो आप इस हमें कमेंट करें, हम इसके ऊपर भी अलग से वीडियो बनाएंगे। तो वीडियो आगे शुरू करते हैं गाइज हम। तो यहाँ पर आपने डिफ्लेट करना है, मतलब हवा को निकालना है। तो नॉर्मली तो 15 एम एल तक एयर होती है इसके अंदर, लेकिन मैंने 12 एम एल कुछ रखी है। तो यहाँ पर देखिए डिफ्लेट हो चुका है, पूरा पिचक चुका है ये हमारा पायलट बलून। ओके गाइस, तो अब हम जो है ये टी पीस इसको ट्विस्ट करके हल्का सा और निकाल लेंगे। देखिए कुछ ऐसे आपने ट्विस्ट करना है और निकालना है। और उसके बाद जो यहाँ से जो सांस पेशेंट लेता है, यहाँ से लेता है, तो आपने इसको ब्लॉक करना है। देखिए कुछ ऐसे आपने ब्लॉक करना है, या आप चाहें तो गोज पीस भी लगा सकते हैं आगे।
और यहाँ से जो अब पेशेंट का सांस जो है वो कंटिन्यू चल पड़ा है, नॉर्मली जैसे पेशेंट सांस लेता है, और वही सांस जो है लैरिंग्स से टकराएगा जो कि कंपन होती है जिससे पेशेंट को आवाज़ आती है। साथ ही आप ऑक्सीजन का और सैचुरेशन जो है ऑक्सीजन लेवल वो देखते रहें, पल्स रेट भी देखें। तो गाइज़ यहाँ पर पेशेंट थोड़ा डिस्कम्फर्टेबल है, इसलिए मैं जो प्रोसीजर यहाँ पर रोक रहा हूँ। फेशियल एक्सप्रेशन मैं आपको दिखा नहीं सकता, पूरी तरह से पेशेंट सही नहीं है। तो यहाँ पर मैंने पेशेंट प्रोसीजर पूरा रोक दिया है और मैं इन्फ्लेट भी कर देता हूँ। तो यहाँ पर गाइज मैं इन्फ्लेट कर रहा हूँ क्योंकि पेशेंट कंफर्टेबल नहीं था इस प्रोसीजर के साथ में, और कुछ दिनों के बाद ट्राई करेंगे। तो गाइज सेम प्रोसीजर है, आप इसे करके भी देख सकते हैं कि पेशेंट बोलेगा कि नहीं, पेशेंट की आवाज़ भी निकलेगी जब आप ब्लॉक करेंगे। ओके गाइस,
तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही। I hope मैंने जो आपको जानकारी दी है वो आपके लिए यूज़फुल होगी। तो गाइज़ ऐसी ही यूज़फुल वीडियोज़ और टॉपिक्स देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, ताकि जब भी कोई नई वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड हो तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो गाइज़ मुझे दीजिए इजाज़त, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे।